हेलो गाइज, एक और न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो गाइज आप लोग कैसे हैं? मस्त होंगे, यही दुआ करता हूँ, मस्त होने चाहिए। तो गाइज आज मैं कुछ टूरिस्ट रिलेटिव वीडियो बना रहा हूँ, जो कि यहाँ पर्यटक आते हैं नैनीताल में। आ, कल से जो कि बहुत ज़्यादा भीड़ है नैनीताल में 24 दिसंबर से, और महीने के लास्ट तक तो भीड़ ही रहने के संकेत हैं, क्योंकि ऑनलाइन बुकिंगें अधिकतर होटलों में लगभग 80 परसेंट होटल फुल हो चुके हैं 24 से लेके फर्स्ट जनवरी 2023 तक। तो इस हिसाब से आपको मैं ये भी बताना चाहूँगा कि बहुत ज़्यादा यहाँ ठंडा है नैनीताल में, बहुत ज़्यादा ठंडा, क्योंकि मैं सुबह देख रहा था, छः बजे देख रहा था, तो माइनस एक था यहाँ का टेम्परेचर, जो करंट टेम्परेचर था वो माइनस एक था। तो गाइस आप लगा सकते हैं कि कितना ठंडा हो रहा है। तो बट अपने साथ बच्चे वगैरह लाते हैं तो गर्म कपड़े, विंटर के कपड़े साथ में अवश्य लेके आएँ, क्योंकि ठंडा इतना है कि भयानक ठंडा कर सकते हैं जिसे। अगर मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप जो भी गेस्ट हैं या कस्टमर बाहर के पर्यटक देख रहे हैं तो गाइज आप कुछ यहाँ के नियम हैं उसे फॉलो करें। तो अगर आप गाड़ी लाते हैं तो जिस होटल में पार्किंग है उसमें देख लीजिएगा पार्किंग, बट मैंने परसों वाली वीडियो में भी आपको बताया गया था कि आप पार्किंग देखें करके तभी जाके आप बुकिंग करें, क्योंकि ऐसा है कि बुकिंग आप कर लें, कहीं उस होटल में पार्किंग ना हो, आप गाड़ी लेकर आएँ तो 10 किलोमीटर पहले रोकी जाएगी, वहाँ से शटल सेवाएँ गाड़ी होंगी, तो 10 किलोमीटर जहाँ पहले आपको रोका जाएगा वहाँ से शटल सेवा के ए, उसमें आप आएंगे, शटल सेवा गाड़ी में आएंगे और होटल तक उनका छोड़ने का रहेगा। तो उसी हिसाब से आप देखिएगा गाइज, अपना यहाँ से बना लें प्लान कैसा करना है करके, और वैसे मत आइएगा, जिन्हें बुकिंग, जिनकी बुकिंग होगी नैनीताल होटलों में तो उसी को नैनीताल आने के लिए अलाउड किया जाएगा और वैसे लोगों को मतलब रोका जाएगा। तो इसी हिसाब से आप ऑनलाइन बुकिंग कर लें, क्योंकि अभी भी thirty percent twenty percent something hotel खाली हैं, तो वहाँ बुकिंग कर लें थर्टी फर्स्ट तक, एक जनवरी तक। तो उस हिसाब से आपको आसानी रहेगी, कहीं यहाँ आए आपको रूम ढूंढना पड़े और रूम ना मिला या पुलिस वाले आपको पहले ही रोक दें, क्योंकि नैनीताल पुलिस लगी रहेगी यहाँ, अगर फुल हो जाएगा तो फिर आने नहीं देगी। इससे भला आप लोग, क्योंकि बच्चों के साथ भी आएंगे, फ्रेंड्स के साथ आएंगे, फैमिली के साथ आएंगे, तो उस हिसाब से आप पहले ही बुकिंग कर लें और विदाउट टेंशन यहाँ से आइए और मज़े करने के लिए फर्स्ट क्लास करके यहाँ के जो कि नैनीताल साइट सीन उगरह और लेक टूर उगरह, जो कि नैनीताल में दस ग्यारह पॉइंट होते हैं, ग्यारह पॉइंट होते हैं नैनीताल साइट सीन में, और लेक टूर आता है, भीमताल, सातताल, नौकुचिया ताल फेमस लेके हैं, रानीखेत आता है, कौसानी आता है, मुक्तेश्वर आता है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो वो चीज़ें भी आप यहाँ पे घूमेंगे।
तो गाइज मैं यही कहना चाहूँगा आप लोगों को कि अगर आप बुकिंग ना किया हो तो बुकिंग कर लें आने से पहले। और यहाँ पर नैनीताल में भीड़ भड़क्का बहुत तेज़ी से होती हुई और ठंडा भी बहुत ज़्यादा है, तो आप ना उस हिसाब से यहाँ पर कपड़े ले आइएगा, गर्म कपड़े ले आइए जिससे आपको ठंड ना होए। और स्नोफॉल का भी अभी कोई उतना आसार नहीं है, थर्टी फर्स्ट तक स्नोफॉल नहीं होगी, बर्फबारी नहीं होगी। क्या पता जनवरी या अगले साल को देखा है, जनवरी या फरवरी में बर्फ़ के संकेत मिल सकते हैं नैनीताल में, तो अभी तो कोई चांसेस नहीं दिख रहे हैं। ठीक है गाइज, आधी धूप आधी छाया। ये सामने में जू, नैनीताल जू, ये ग्रीन छत दिख रही है जहाँ, ये दिखेगा। और इस एरिया में स्नो व्यू पॉइंट आता है, यहाँ से पूरा दिख नहीं रहा है, जो ये गंजा पहाड़ है इसके बाजू बाजू में आपका स्नो व्यू पॉइंट आता है। तो आप स्नो व्यू पॉइंट भी जाएंगे, केबल कार से भी जाया जाता है और गाड़ियों से भी जाया जाता है। और पैदल आप ट्रैकिंग करने के शौकीन हैं तो ट्रैकिंग से भी आप जा सकते हैं। तो बहुत सारी सुविधाएं हैं वहाँ जाने के लिए भी। और नैनीताल जू ये है और नैना देवी मंदिर यहाँ फेमस है। तो गाइस ये देखिएगा, अब ये जो अब तक धूप थी ना, थोड़ी देर पहले तक यहाँ साढ़े तीन बजे तक हमारी प्रॉपर्टी में साढ़े तीन बजे तक धूप थी, तो यहाँ ठीक ठाक मौसम था। बट अब ठंडा बहुत तेज़ होने लग गया है, कान फटे जा रहे हैं ठंड से, इतनी ठंड हो रही है गाइज। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट्स एंड शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।